और शेले सीधे आपको दिखाते हैं यूपी की तस्वीरे सीम योगय इतनाथ ये देखे आउनका आयोध्या दोरा है आज और यहां पर आरती करते हुए नजर आ रहे हैं सीम योगय इतनाथ आयोध्या से सीम योगय इतनाथ किया तस्वीरे आप देख रहे हैं कि देखिए आज जा सीम योगी आयोध्या में हैं राम अंदेर के निर्मान कारों का जायजा भी लेंगे जो विकास पर योजना हैं उनका खुद नरीक्षन भी करेंगे लेकिन उससे पहले पूजार्चना खुद आशिरवात लिया तिलक लगवाया और यह देखे तस्वीरे दर्शन करते हुए सीम योगी भारत 24 पर exclusive तस्वीर आप देख रहे हैं आयोध्या की यह तस्वीर और यह देखिए प्रसाद का भोग लगाते हुए आरती करते हुए सीम योगे इतनात की तस्वीरे आप देख रहे हैं आयोध्या दोरा है उनका योध्या में पहुँचे ह और ये वो पटका सम्मान के तौर पर उनको पहनाते हुए शंकनाद की अवाज प्रशाद और सीम योगी आप दर्शन करने के बाद वहां से निकल रहे हैं बाहर अब जाकर जो निर्मान कारे चल रहा है उसका जायजा लेंगे सीम योगी इतना यह तस्वीर आप देख रहे ह यहां पर अंदर पहले आरती पूजा की और उसके बाद में बाहर आके भी नमन करते हुए फिर आगे तमाम जो निर्मान कारे चल रहा है उसका निरिक्षन कर रहे हैं सीम योगी इतना यह एक्स्क्रूजिव तस्वीर आप देख रहे हैं भारत 24 पर आयोध्या से सीम योग तस्वीर आप देख रहे हैं मंदिर में पूजा अर्चना की सीम योग इतनात ने आरती की भोग लगाया प्रसाद ग्रहन किया और उसके बाद आगे तमाम विकास पर योजना को निरिक्षन करने के लिए आगे बढ़ गया सीम योग इतनात यहां देखे मंदिर में पूज पूजा अर्चना की आशिरवाद लिया आरती की राम भक्तों को इंतजार है अब राम मंदिर का और देखे खुद लगाता जैसे हम जिक्र करते कि खुद लगातार नजरे बनाये हुए हैं सीम योग इतनात क्योंकि नहीं खुद आवान किया कि 2024 जनवरी में राम मंदिर मे लोग दर्चन कर पाएंगे सीम योगी ने मंदिर में पूजा अर्चना की और यहां आरती की भोग भी लगाया उन्होंने जिसके बाद आशिरवाद लेते हुए फिर आगे बढ़े सीम योगी आयोध्या दौरे पर सीम योगी एतनात राम भक्तों का इंतजार अबस खर्फ होने ही वाला है आयोध्या में योगी हैं और आज पहले इससे पहले वरांसी का उनका दौरते के एक और तस्वीर आ रही है जहां पर निर्मान कारे का वो लगातार जायजा ले रही है तस्व से निर्मान कारे लगातार आगे बढ़ रहा है और देखिए खुद निरिक्शन करते हुए नजरा रहे हैं एहते शाम जुड़ रहे हैं मरसत में सीधे एहते शाम का रूप करते हुए एहते शाम सीम योगी एतनात का आयोध्या दौरा पहले दर्शन पूजन आशिरवाद और उसके बाद काम काज मुलाखात करने के बाद सीधे वहीं से चाफर से फोजे लाइंड़ है और सीधे वह मंदिर परसाफ पहुंच़ गया है जहां पे वह दर्शन पूजन कर रहे हैं तो सीजी तस्वीर है मंदिर परसंटे हैं जो इस वक्त दर्शनग पूजन कर रहे हैं उनका साफ यह है कि हम दर्शनग पूजन करने के बाद जो विगास कार है जो भविमा मॉडल पेश कर रही है उत्तरदेश सरकार पूरी दुनिया में शीराम का जो मंदिर बंदा है जहां पर लाकोश धालू का आना जाना रहेगा उसको शुरू करना है तो उसके गलियारे से लेके परिसर से लेके कॉलिडोर से लेके तमाम जो सुक्सविधाय हैं जो तमाम डिज करेंगे और दिशा निर्देश देंगे क्योंकि मुखमंतरी योगिया चाहते हैं कि जो किन सरकार इनको एक वक्त दिया गया है इसके उठाटन का या उसके सुरूप को पेश करने का उससे पहले सारा काम कर लिया जाए तो इसको पूरी अजुध्या में युदवतर पूरी सरकारी मशिनी लगी हुई है और पूरा एक डिजाइन ही बदल जाएगा जो लोग वहां पर दर्शन पूजन करने पहले गए ते और अब जाएंगे तो उनको पूरी तरह से बदली हुई एक मॉडर्न अजुध्या दिखाई देगी और हम आपको खास बात बता दें कि है और पूरी तरह से कोशिश कर रही कि जोड़ा जाए और देश विजेश पूरी दुनिया से लोग यहां पर आये मुखमंत्री खास तोर से वहां पर जो एयरपोर्ट बंदा है शीराम का एयरपोर्ट उसका भी निच्छन करेंगे और हम आपको बता दें कि सरकारी पूरी कोशिश कर रही है कि जो विदेशों से टूरिस्ट है परेटक है जिनको अजोध्या आना है वह लखनों आप आ है अजोध्या सीधे आरपोर्ट पर उतर जाएं तो सरकार की पूरी कोशिश कोशिश है कि परेटन के साथ साथ संस्कित के मदे नजर इसके विकास इस देश है कि वो नहीं शनीवार देखा जाए नहीं रविवार देखा जाए जाहिर सी बात है देखिए एक तरफ जहां राम मंदिर का निर्मान कारे तेजी से आगे बढ़ रहा है दो तस्वीर आपके सामने हैं आयोध्या दोरे पर पहुँचे तो सबसे पहले भगवान शिराम का आश्रवात सेम युगया इतनार्थ ने लिया आरती पूजन किया भोग लगाया प्रसाद लिया और उसके बाद में फिर कामकार जुपकी बारी आई सुप्रेम कौट के फैसले के बाद से लगाता राममंदिर के निर्मान कारी के लिए सरकार की ओर से जोरों से प्रियास किये गए और 2024 तक कम से कम पहला तल बनकर तयार हो जाए और रामलला विराजमान हो राममंदिर में इसकी तयारी योगे इतनात की सरकार ने कर ली और देखे खुद बार बार आयोधिया जाते हैं योगे इतनात और लगातार वहाँ पर जाकर जाएजा लेते हैं राममंदिर के निर्मान कारों का इस बार भी अपने अयोध्या दोरे पर सबसे पहले भगवान शुराम का आशिरवात लेकर सीधे कामकाज देखने के लिए पहुंचे और यहां देखे बकाईदा कईज देखे सबसे बड़ी बात यह कि सीम योगे एतनाथ जब भी कही निरिक्षन करते हैं तो बकाईदा बा हमारी किसी डीटेज लेते हुए नजर आ रहे हैं